आज हमारे पास एक मम्मी उसके तीन महीने के बच्चे को लेके आई है। उस बच्चे को उसकी मम्मी ने गवर्नमेंट हॉस्पिटल में चार या पाँच दिन पहले वैक्सीन दिलवाई थी। उस टाइम पे तो कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई थी, बच्चे को हल्का एक दो दिन बुखार आया था। बट मम्मी ने देखा तो दो दिन से बच्चा ज़्यादा रो रहा है, हल्का सा बुखार भी वापस आया है और जहाँ पे वैक्सीन लगी थी वहाँ पे इस तरह से बहुत सारा सूजन और रेडनेस हो गई है। इस वजह से मम्मी घबराई है और मम्मी बच्चे को लेके हमारे पास आई है। तो आज हम बात करेंगे कि वैक्सीन की वजह से कई बार ऐसे बच्चों को swelling आ जाती है, तो ये swelling क्यों आती है, इसको प्रिवेंट यानी कि कैसे रोका जाए और अगर ये हो गया है तो इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर मनहर गोस्वामी, Pediatrician और आपका बच्चों का डॉक्टर। एक बार फिर हाजिर हूं एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ और आपको कुछ नया सिखाने के लिए। आज हम बात करने वाले हैं वैक्सीन की कुछ complications के बारे में। कई बार हमारे पास ऐसे बच्चे आते हैं, उसकी मम्मी लेके आती है कि बच्चे को वैक्सीन की जगह पे छोटा सा swelling हो गया है, रेडनेस हो गया है, तो वैक्सीन की जगह पे छोटी सी गांठ पड़ गई है। तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, जब भी कोई वैक्सीन लगती है, फिर चाहे वो वैक्सीन हो या कोई भी इंजेक्शन हो, जब भी इंजेक्शन स्किन के अंदर लगता है तो जो सुई होती है वो स्किन के नीचे जो मसल्स होते हैं उसके अंदर जाती है। अगर वो सुई थोड़ी ज़्यादा मोटी हुई, बच्चे की स्किन और मसल्स बहुत छोटे और पतले होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, और कई बार अगर हमने पतली सुई का यूज़ नहीं किया, जान मोटी सुई का यूज़ किया, तो वहाँ पे जो मसल्स के अंदर जब सुई जाती है तो वहाँ पे वो मसल थोड़ा सा डैमेज हो जाता है और वहाँ पे इंटरनल, बाहर शायद नहीं दिखता है बट इंटरनल थोड़ा सा ब्लीडिंग भी होता है। तो जब वैक्सीन लगती है और वहाँ पे इंटरनल ब्लीडिंग या हल्का सा मसल डैमेज हो जाता है, तो वहाँ पे फिर वो जो मसल्स का जो डैमेज हुआ वो वापस रीजनरेशन होता है और मसल का जो रीजनरेशन होता है वो थिक फाइबर की वजह से होता है। तो उस वजह से कई बार वैक्सीन की जगह पे एक गांठ जैसा पड़ जाता है, जो एक फाइबरस बैंड होता है, जो मसल रिपेयर करता है हमारा बॉडी, उस वजह से होता है। कई बार ऐसा होता है कि वहां पे इंटरनल जो मसल डैमेज हुआ है वहां पे ब्लीडिंग भी होती है और ब्लीडिंग वहां पे इंटरनल जो इकट्ठी होती है, एक्यूमुलेट होती है, वहां पे एक swelling बन जाता है जिसको हम इंटरनल Hematoma भी कहते हैं। वो वैसे तो बहुत छोटा होता है बट हमको बाहर से दिखता है कि वहां पे गांठ पड़ गई है और हल्की सी स्किन लाल हो गई है, तो वो इंट्रामस्कुलर फाइब्रोसिस और इंट्रामस्कुलर Hematoma की वजह से। वैसे इसमें तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, ये अपने आप ठीक हो जाता है, हल्का सा शायद बैंड या swelling दिख सकता है बट इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है।
ना तो इसमें दर्द होता है, ना इसमें बुखार आता है। हाँ, वैक्सीन की वजह से एक दो दिन हल्का सा दर्द या बुखार हो सकता है। दूसरी कॉमन complication होती है infection. क्या होता है, जब इंट्रामस्कुलर डैमेज होता है, वहां पे थोड़ा Hematoma भी होता है, बट साथ साथ में वो नीडल से अंदर थोड़ा infection भी चला जाता है और जो वायरल या बैक्टीरिया अंदर infection कर दिया है, वो जो डैमेज वाली साइट है उसके आसपास वहां पे infection फैलाता है। वो infection धीरे धीरे आसपास की स्किन तक पहुंचता है, वहां उस वजह से स्किन थोड़ी रेड होने लगती है, शाइनी होने लगती है और जब ये infection फैलता है तो वहां पे swelling बढ़ती है और दर्द भी होता है। तो इसे बोलते हैं सेल्यूलाइटिस infection. और ये होता है वैक्सीन देने की वजह से जो नीडल के द्वारा infection अंदर गया है उस वजह से। ये थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है क्योंकि इसमें बुखार भी आता है, दर्द भी ज्यादा होता है। ये जो बच्चा है इस कंडीशन में इस बच्चे को पोस्ट वैक्सीनेशन इन्फ्लामेशन हुआ है, swelling हुआ है और infection भी लगा है सेकेंडरी बैक्टीरियल, तो ये सेल्यूलाइटिस डेवलप हुआ है। इस कंडीशन में हम बच्चे को एंटीबायोटिक देते हैं, कई बार पाँच से दस दिन हमें एंटीबायोटिक देने की जरूरत पड़ सकती है। अगर swelling ज्यादा है, इन्फ्लामेशन ज्यादा है या तो अंदर पस बन गया है, तो कई बार हमें उसे नीडल से एस्पिरेट करना या तो इंसिजन करके वो पस निकालना भी पड़ सकता है। ये डिपेंड करता है वो swelling कितना बड़ा है, अंदर इन्फ्लामेशन कितना ज्यादा है, इसके ऊपर। अब बात करते हैं इसको प्रिवेंट कैसे करें, यानी कि इसको होने से कैसे रोका जाए। इसके लिए हम तीन चार चीजें कर सकते हैं। सबसे पहली बात, वैक्सीन देने के टाइम पे जो भी हम वैक्सीन देने के लिए जो नीडल यूज करते हैं वो सिंगल यूज होनी चाहिए, स्टेराइल होनी चाहिए और हो सके उतनी पतली होनी चाहिए। वैसे क्या होता है, जब वैक्सीन होती है वो क्या होता है, जब हम वैक्सीन को सिरिंज में फिल करते हैं तो एक वाइल होता है, वाइल के अंदर हम नीडल डाल के वैक्सीन को फिल करते हैं। तो जब वो नीडल हम वाइल के अंदर डालते हैं तो एक रबर के थ्रू नीडल अंदर जाती है, तो उस वजह से वो जो नीडल का आगे की जो टिप होती है थोड़ी ब्लंट हो जाती है। तो अगर वही इन, वही नीडल हम सुई लगाने के लिए यूज करते हैं तो वो थोड़ा ज्यादा डैमेज करती है। तो इसके लिए हमें दो नीडल यूज करनी है। पहली नीडल हमें वैक्सीन को वायल से इंजेक्शन में भरने के लिए, फिर वो नीडल को आप डिस्कार्ड कर दीजिए और नई फ्रेश नीडल लीजिए। जो फ्रेश नीडल है वो हो सके उतनी पतली और बारीक होनी चाहिए और वो नई नीडल से फिर आप इंजेक्शन लगाइए। और इंजेक्शन लगाने के बाद इंजेक्शन साइट को आप पाँच मिनट तक थोड़ा प्रेस करके दबा के रखिए ताकि इंटरनल Hematoma या infection के होने के चांसेस कम हो जाए। और आप अच्छी तरीके से स्किन को प्रिपेयर कर लीजिए, क्लीन कर लीजिए, स्टरीलाइज कर लीजिए ताकि बाहर का infection अंदर ना लगे।
अगर इतना ध्यान रखा जाए तो इंटरनल जो फाइबर डैमेज होने का, Hematoma होने का और इन्फेक्शन होने का चांसेस कम हो जाता है। कई मदर ऐसा बोलते हैं कि क्या इंजेक्शन लगाने के बाद हम उसके ऊपर बर्फ लगा सकते हैं? जी हाँ, आप इंजेक्शन के बाद अगर वहाँ पे हल्का सा थोड़ा सा swelling आए तो आप बर्फ लगा सकते हैं। उससे क्या होता है, इंटरनल वेजोस्पाज्म होता है, उस वजह से swelling भी थोड़ी कम जल्दी होती है और pain होने के चांसेस थोड़े कम हो जाता है। thrombophebitis को क्लीन करने के लिए थ्रोम्बोफोब करके एक ऐसी ऑइंटमेंट आती है, कई डॉक्टर ये भी रिकमेंड करते हैं। हाँ, अगर हल्का सा Hematoma हुआ है तो ये ट्यूब लगाने से, दिन में दो बार लगाने से जो Hematoma हुआ है वो जल्दी से क्लियर हो जाता है। ये आप कर सकते हैं। तो जब भी आप वैक्सीन लगाए तो ध्यान रखिए, डॉक्टर को बोलिए कि हो सके उतनी पतली नीडल का यूज करें। वैक्सीन कलेक्ट करने के लिए और वैक्सीन लगाने के लिए अलग-अलग नीडल का प्रयोग करें। अगर इतना ध्यान रखोगे, क्लीन रखोगे तो vaccine induce complication होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। आशा करता हूं आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारी चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ और आपको कुछ नया सिखाने के लिए। तब तक हेल्दी रहे, खुश रहे, अपने बच्चों का ध्यान रखें। नमस्कार।